फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे RCBO की रेटिंग के बारे में। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया है कि RCBO की रेटिंग को रीड कैसे किया जाता है। देखिए, सवाल इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि RCBO में नॉर्मली तीन से चार रेटिंग ऐसी लिखी रहती है जिसके बारे में आपको क्लियर कट आइडिया होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि कौन सी एप्लीकेशन में आपको कौन से रेटिंग की RCBO को यूज़ करना चाहिए और जिस भी रेटिंग का RCBO आप यूज़ कर रहे हैं वो किस हिसाब से बिहेव करेगा, कब ट्रिप होगा कब ट्रिप नहीं होगा। ये सब कुछ डिपेंड करता है कि RCBO पर जो रेटिंग लिखी है उसके बारे में आपकी अंडरस्टैंडिंग कितनी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि RCBO पर जो डिफरेंट रेटिंग्स लिखी हुई है उसका मतलब क्या होता है, कौन सी रेटिंग आपको किस चीज़ के बारे में बताती है। ये चीज़ आज हम लोग बहुत सिंपल वे में देखेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, RCBO एक ऐसा डिवाइस है जो आपको रेसिडुअल करंट से भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है और ओवरलोड से भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। देखिए, एक तो बेसिक एमसीबी होता है। एमसीबी का काम होता है ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट फॉल्ट से आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। एक होता है RCCB. RCCB का काम होता है जो भी लीकेज करंट होता है जिससे हमें इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है उससे हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, आपके इलेक्ट्रिकल सिस्टम में प्रोटेक्शन को प्रोवाइड करना। आजकल जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है इंडस्ट्रीज में, आजकल RCCB के जगह RCBO का यूज़ किया जाता है, क्योंकि RCBO आपको RCCB का भी काम करके देता है और RCBO आपको MCB का भी काम करके देता है। इसीलिए RCBO को residual current circuit breaker with overload कहा जाता है। RCBO किस तरीके से काम करता है इसके बारे में अगर आपको पूरा डिटेल वीडियो चाहिए हो तो उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा। इस वीडियो को देखकर आप RCBO के पूरे कॉन्सेप्ट को इजीली समझ सकते हैं। पर आज हम लोग बात करेंगे RCBO की रेटिंग की। तो देखिए, किसी भी RCBO पर नॉर्मली जो सबसे पहली रेटिंग लिखी रहती है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो होती है उसकी पावर रेटिंग, जिसको कॉन्टैक्ट रेटिंग भी कहा जाता है। जब भी आप किसी डिवाइस को लेंगे, चाहे आप RCCB की बात करें, RCBO की बात करें या MCB की बात करें, उस पर सबसे पहले जो करंट की रेटिंग आप देखते हैं, चाहे वो 16 एम्पियर हो, 32 एम्पियर हो, तिरसठ एम्पियर हो, इन सारी करंट रेटिंग की जो मैं बात कर रहा हूं इसी को पावर रेटिंग कहा जाता है, इसी को कॉन्टैक्ट रेटिंग कहा जाता है। अगर मेरे पास 32 एम्पियर का कोई RCBO है तो इसका मतलब ये है कि ये पर्टिकुलर RCBO मैक्सिमम 32 एम्पियर का करंट अपने कॉन्टैक्ट के थ्रू सेफली फ्लो करवा सकता है विदाउट डैमेजिंग इट्स कॉन्टैक्ट। तो ये जो 32 एम्पियर की जो करंट रेटिंग हमने देखी है, ये 32 एम्पियर बेसिकली इस पर्टिकुलर इक्विपमेंट, इस पर्टिकुलर डिवाइस की पावर रेटिंग है। 32 एम्पियर मैक्सिमम आप इस RCBO के कॉन्टैक्ट के थ्रू सेफली फ्लो करवा सकते हैं, इसीलिए इसको कॉन्टैक्ट रेटिंग भी कहा जाता है।
इसके बाद दोस्तों बात आती है रेसिडुअल रेटिंग की, और ये सबसे ज़्यादा क्रूशियल और सबसे ज़्यादा ट्रिकी रेटिंग है अगर हम लोग RCBO के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें। देखिए रेटेड करंट के बारे में तो हमने देख लिया, जो कॉन्टैक्ट रेटिंग होती है, पावर रेटिंग होती है, उसके बारे में तो हमने देख लिया। अब RCBO को ये कैसे पता चलेगा कि कब उसे ट्रिप होना है और कब उसे ट्रिप नहीं होना, ये डिपेंड करता है कि आपके इक्विपमेंट का जो भी RCBO आप लगा रहे हैं उसका रेसिडुअल रेटिंग क्या है। रेसिडुअल का मतलब होता है अननेसेसरी, जो हम लोग रेसिडुअल करंट बोलते हैं। रेसिडुअल करंट का मतलब होता है वो करंट जो अननेसेसरीली आपके सिस्टम में फ्लो हो रहा है, जो आइडियली फ्लो नहीं होना चाहिए। अगर आपने 30 मिली एम्पियर का जो रेसिडुअल रेटिंग है उस रेटिंग का RCBO लगाया है, तो इसका मतलब ये होगा कि अगर लीकेज करंट का मैग्नीट्यूड 30 मिली एम्पियर से ज़्यादा होता है तो RCBO उसे एबनॉर्मल मानेगा और आपके सर्किट को ट्रिप कर देगा। देखिए जो RCBO होता है ये बेसिकली इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट के डिफरेंस पर काम करता है। फेज के थ्रू सप्लाई लोड में जाती है और न्यूट्रल के थ्रू एक रिटर्न पाथ क्रिएट होता है, न्यूट्रल के थ्रू सप्लाई वापस से रिटर्न आती है और आपका जो सर्किट है ये पूरी तरीके से कंप्लीट होता है, एक क्लोज लूप फॉर्म होता है। तो जितना भी करंट आपके फेज के थ्रू जा रहा है, क्या उतना ही करंट न्यूट्रल के थ्रू रिटर्न आ रहा है, क्या इनकमिंग और आउटगोइंग में कोई डिफरेंस है कि नहीं है, ये बेसिकली मॉनिटर करता है RCBO. अगर इनकमिंग सप्लाई और आउटगोइंग सप्लाई में 30 मिली एम्पियर से ज़्यादा का डिफरेंस देखने को मिलता है तो RCBO उसे एबनॉर्मल मानेगा और आपके सर्किट को ट्रिप कर देगा। तो ये जो 30 मिली एम्पियर है इसको हम लोग रेसिडुअल रेटिंग कहते हैं, क्योंकि यही वो लीकेज करंट है जिसको RCBO ट्रेस कर रहा है। इसके बाद दोस्तों थर्ड रेटिंग आती है ट्रिप टाइम। देखिए एक तो हो गई पावर रेटिंग कि आपका RCBO बेसिकली किस पावर रेटिंग का है, 32 एम्पियर का है, 63 एम्पियर का है, 16 एम्पियर का है, ये हो गई पावर रेटिंग। उसके बाद हमने देखा रेसिडुअल करंट रेटिंग क्या होती है कि कितने मिली एम्पियर का अगर लीकेज करंट आपके सर्किट में फ्लो हो तो उसे RCBO एबनॉर्मल माने और आपके सर्किट को ट्रिप कर दे। पर वो ट्रिप करने में कितना टाइम लेगा ये हमें पता चलता है कि उसका ट्रिप टाइम रेटिंग कितना है। नॉर्मली जो 30 मिली एम्पियर रेसिडुअल करंट के जो RCBO होते हैं उनमें 300 मिली सेकेंड्स का भी ट्रिप टाइम हो सकता है, 500 मिली सेकेंड्स का भी ट्रिप टाइम हो सकता है। ये बेसिकली RCBO की रेटिंग पर लिखा रहता है। तो बेसिकली ये तीन चीजें आपको ध्यान में रखनी है RCBO के रेटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक तो है कि उसकी पावर रेटिंग कितनी है, किस रेटिंग का RCBO आप अपने एप्लीकेशन में लगा रहे हैं। दूसरा यह है कि उसकी रेसिडुअल करंट रेटिंग कितनी है, कि कितने मिली एम्पियर का लीकेज करंट फ्लो होने पे आपका RCBO ट्रिप होगा। और थर्ड ये है कि वो कितना टाइम लेगा ट्रिप होने में। तो ये चीज़ 300 मिली सेकेंड्स, 500 मिली सेकेंड्स इस टाइम के फॉर्म में लिखी रहती है। तो यहाँ पर दोस्तों RCBO की पूरी रेटिंग कंप्लीट होती है। ये तीन रेटिंग को अगर आप इजीली समझ पा रहे हैं तो आप RCBO का सिलेक्शन भी आसानी से इफेक्टिवली कर पाएंगे। तो दोस्तों RCBO की रेटिंग को किस तरीके से रीड किया जाता है ये अगर आपको समझ में आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.